हे गाइस, देखिए आप लोगों को तो पता ही होगा कि डिक्सन टेक्नोलॉजी आजकल के डेट में ट्वेंटी थाउजेंड तो टच कर ही दिया है और लगभग जब डिक्सन टेक्नोलॉजी थ्री थाउजेंड के आसपास था तब से मैंने आपको वो स्टॉक के बारे में बताना स्टार्ट किया। देखिए होता क्या है कि जनरली देखिए दो चीज़ होते हैं, एक होते हैं बड़े स्टॉक जो तेज़ी से बढ़ते रहते हैं, एक होते हैं छोटे स्टॉक जो जाते हैं तो रॉकेट की तरह ऊपर जाते हैं लेकिन गिरते भी हैं तो रॉकेट की तरह नीचे जाते हैं। लेकिन ये होता है कि अप डाउन अप डाउन चलता है और बड़े स्टॉक धीरे धीरे आपको बड़ा मुनाफा दिए जाते हैं। सोचो ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक मैंने आपको फिफ्टीन थाउजेंड पे भी बोला, एटीन थाउजेंड पे भी, और मैंने टारगेट इनिशियल टारगेट जो था ट्वेंटी थाउजेंड पे और मान लीजिए कि अचीव कर ही दिया। लेकिन रीज़न जानने की कोशिश करेंगे आज हम कि भाई दिन हो या रात डिक्सन टेक्नोलॉजी ने ऐसा क्या काम कर दिया जिसकी वजह से यहाँ पर लोगों को मुनाफा भी हुआ <laughs> और यहाँ पर एक के बदले पाँच शेयर भी मिलने वाला। आखिर हुआ क्या? देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, चाइना से हम जितना भी ये करते थे ना, हम इंपोर्ट तो करते, क्या बोलते हैं भाई, एक्सपोर्ट तो करते ही नहीं थे, केवल इंपोर्ट करते थे भाई चाइना से इंडिया में लाओ। होता क्या था कि ये लोग, आ, हमारा देखिए चाइना से इंडिया में प्रोडक्ट आता था, केवल प्रोडक्ट आता था, लेकिन इंडिया से चाइना में क्या जाता था, मनी, पैसा जाता था। इससे इकोनॉमिक मजबूत होती थी चाइना की। तो क्या हुआ, आ, हम, हमारी सरकार ने क्या किया कि सब कुछ बंद कर दिया, भाई नहीं लेना चाइना से। अब देखिए आपको बताना चाहता हूँ, क्या ये, आ, ये बहुत बड़ा होशियारी वाली बात थोड़ी हो गई भाई कि आप बहुत बड़े इंटेलिजेंट हो, आपने क्या बोल दिया, नहीं भाई मैं चाइना से नहीं लूँगा। भाई इससे क्या होने वाला, कुछ नहीं होने वाला। अगर असली ताकत है तुम्हारे पास, अगर तुम सच में कुछ करना चाहते हो तो क्यों ना छोड़ो ये लेना देना का काम छोड़ दो, खुद ही बनाना स्टार्ट कर दो। होगा क्या, अगर तुम खुद ही बनाओगे तो कितना अच्छा बात रहेगा भाई, अपना पैसा अपने देश में ही रहेगा। तो चाइना को तो छोड़ो, वो तो ऐसे भी मार खा जाएगा। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ हम क्यों लेते हैं भाई चाइना से किसी चीज़ को, हम क्यों लेते हैं इंडिया में, क्या, क्योंकि वो हमारे इंडिया में हो सकता है वो प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी ना हो, प्रोडक्शन ना हो, या फिर वो हमारे प्रोडक्ट हमारे इंडिया में नहीं पाया जा रहा हो, इसी वजह से तो हम कहीं से लेते हैं भाई इंपोर्ट एक्सपोर्ट। हम पेट्रोल बाहर से क्यों लाते हैं, इंडिया में नहीं मिलता है भाई, यही होती है ना रीज़न। लेकिन अब मैं क्या, गवर्नमेंट ने क्या बताया था कि जितने भी फ़ोन वगैरह हैं ये सब हम नहीं लेंगे, तो इसकी वजह से क्या हुआ कि डिक्सन टेक्नोलॉजी हमारे इंडिया में था भाई, मोबाइल तो अगर पब्लिक को चाहिए तो डिक्सन टेक्नोलॉजी ने मोबाइल बनाना स्टार्ट किया, इस वजह से स्टॉक में सबसे बड़ा lottery लगा। लेकिन अब हुआ क्या कि भाई ये ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास स्टॉक हो चुका है। अब जो छोटे निवेशक हैं वो बोल रहे हैं कि भाई मैं नहीं खरीद पा रहा हूँ क्योंकि कुछ ज़्यादा महंगा हो गया यार। मान लो अगर फिफ्टी थाउजेंड के आसपास किसी छोटे निवेशक के पास है या ट्वेंटी थाउजेंड या एक लाख के आसपास भी है छोटे निवेशक के आसपास, तो दो चार शेयर भी अगर खरीदेंगे, एक दो शेयर भी खरीदेंगे तो उनको सोचना पड़ेगा। तो इस वजह से मैंने बोला चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, महंगाई हो गई है यहाँ पर। तो आज मैं आपको एक ऐसा स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूं जिसका <coughs> भाव बहुत कम है, लगभग 120 के आसपास है, और यहां पर आपको 20% के आसपास तेजी देखने को मिली, जैसे कि डिक्सन टेक्नोलॉजी में आपको देखने को मिलता था। अब देखिए आप बार बार बोलो कि भाई आप डिक्सन टेक्नोलॉजी को क्यों यहाँ पर ऐड कर रहे हो, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ सिचुएशन सेम है, सिचुएशन सेम है, कंपनी का बिजनेस अलग है। सिचुएशन सेम है क्या मतलब क्या, हम जो भी चाइना से लाते हैं, अब गवर्नमेंट हमारी क्या करेगी, कौन सी कंपनी दिखा देना चाहता हूँ, d-link India. भाई ये क्या काम करती है, तो रूटर वगैरह बनाती है। देखो आजकल के डेट में कुछ हो या ना हो, कुछ हो या ना हो, लेकिन बड़े-बड़े लोग भी इसी की वजह से चलते हैं, केवल ऐसे प्रोडक्ट की वजह से। देखिए d-link India क्या करता है, ये आपको इंटरनेट प्रोवाइड करता है। अंबानी जी क्या कर रहे हैं भाई, जियो से उनको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि वो रिलायंस इंडस्ट्री से पैसा बना रहे हैं? गलत। रिलायंस इंडस्ट्री तो कब की डूब गई है, लॉस मेकिंग कंपनी हो चुकी है रिलायंस, समझ में आ रहा। लेकिन जियो, जब से जियो आया, रिलायंस का मतलब कौन, वो पुरानी वाले रिलायंस के बारे में बात कर रहा हूँ जो पोट्रे, जो पेट्रोल वगैरह बनाती थी। अब आपको लगता है कि पेट्रोल, आप देखो देखो आप जब भी रिलायंस इंडस्ट्री को खरीदते हो ना, तो ये मत देखा करो कि भाई रिलायंस में खरीद रहा हूँ। रिलायंस के अंदर तीन चार है, एक देखो एक पेट्रोल है भाई, और एक ऑनलाइन बिजनेस वगैरह करती है, और एक जो जियो है वो है रिटेल बिजनेस है, ये सारे हैं भाई। तो आपको मैं बता दूं, आपके इन्फॉर्मेशन के लिए थोड़ा अच्छा रहेगा, ये जो पेट्रोल वाला बिजनेस है ना, आप जाके देख लो पिछले एक सालों से रिलायंस में केवल नुकसान हो रहा है, वो भी पेट्रोल की वजह से। और क्वार्टर रिजल्ट में कोई अगर आपको इफेक्ट देखने को मिलता है तो वो जो है पेट्रोल। ये देखिए होता क्या है, ये सोर्स ऑफ इनकम है, कहाँ कहाँ से हमारी इनकम आ रही है भाई। तो पेट्रोल की वजह से जो है रिलायंस इंडस्ट्री को नुकसान हो रहा है, हर क्वार्टर रिजल्ट में कुछ ना कुछ आपको थोड़ी बहुत कमियां देखने को मिल जा रही है। लेकिन ऑनलाइन बिजनेस उसने का, काफ़ी अच्छा मुनाफा दिया, और ये अभी है, जियो अभी आ रही है, सही है। तो ये रिटेल बिजनेस जितने हैं ये अभी आ रही है, समझ रहे हो, जियो मार्ट वगैरह सही है, जियो मार्ट वगैरह, तो ये अभी है, तो ये सारे बिजनेस में मुनाफा हो रहा है। तो ये क्यों हो रहा है भाई, इन्होंने अपना बिजनेस चेंज किया इंटरनेट की ओर। एलन मस्क के बारे में आप जानना चाहते हो, ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी के चारों तरफ ये क्या करना है, कुछ ना कुछ सैटेलाइट वगैरह भेज रहे हैं, या स्पेसशिप वगैरह भेज रहे हैं, कुछ भी तो भेज रहे हैं। ये क्या करने के लिए, पूरे इंडिया के कोने कोने में, या आप किसी दूर मान लीजिए कहाँ पर जहाँ पर टावर नहीं है वहाँ पर भी हो, वहाँ पर भी आपका मान लीजिए कि सिक्स जी सेवन जी, मतलब अभी तो फोर जी फाइव जी चला ना, फोर जी फाइव जी तो कुछ नहीं रहेगा, ये तो आप कहीं पर ज़मीन के अंदर भी रहोगे तो चलेगा, मतलब उससे भी ज़्यादा स्पीड चलने वाला है। तो ये सारी बात एक कॉमन वर्ड यहाँ से निकालना पड़ेगा। तो ये क्या होता है, इंटरनेट है। इंटरनेट यहाँ से अगर कॉमन चीज़ निकालते हो तो वो क्या होता है, इंटरनेट के लिए ही सारी दुनिया काम कर रही है भाई, और d-link भी उसी के लिए काम करती है, इस वजह से आपको यहाँ पर इतना अच्छा आपको तेज़ी देखने को मिला है। अब जैसे कि यहाँ पर देखेंगे तो गवर्नमेंट ने, मतलब यहाँ पर कैबिनेट की तरफ से खबर आया है कि गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ की पीएलआई के लिए, सही है। तो ये टेलीकॉम इक्विपमेंट्स के लिए बताया जा रहा है। टेलीकॉम इक्विपमेंट्स के साथ साथ यहाँ पर आईटी प्रोडक्ट में अगर देखोगे तो लैपटॉप वगैरह भी आ जा रहा है, सही है। अब देखो जितना भी अगर आप लैपटॉप यूज़ करोगे, फ़ोन यूज़ करोगे, कंप्यूटर यूज़ करोगे, सिस्टम यूज़ करोगे, तो यहाँ पर आपको इंटरनेट तो चाहिए भाई। विदाउट इंटरनेट आप कुछ कर ही नहीं सकते। तो देखिए देखिए दो चीज़ की लड़ाई दो तरीके से होती है, एक होता है डायरेक्ट, एक तो एक होता है इनडायरेक्ट, सही है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोग ट्वीट कर करके, मतलब जो बड़े बड़े जो ये ये लोग होते हैं, सेलिब्रिटीज़ लोग होते हैं, तो वो क्या करते हैं, ट्वीट कर करके जो है अपनी, मतलब जो भी उनको गलत लगता है सही लगता है वो बताते हैं भाई। तो दो तरीके से, एक क्या होता है कि भाई जाके तुम उनके सामने बोल दो, तो उसी तरीके से एक होता है डायरेक्ट, एक होता है इनडायरेक्ट। हमने क्या किया कि चाइना से हमने प्रोडक्ट लिया भाई, हमें हमने चाइना को बोल दिया नहीं चाहिए, हम नहीं लेंगे प्रोडक्ट का मतलब नहीं लेंगे भाई, नहीं चाहिए। ये ये क्या बात हुई भाई, हम व्यापार कर रहे हैं, समझ रहे हो ना। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन नाम की भी कोई चीज़ होती है, आराम से होती है कि नहीं होती है। उसी तरीके से भाई आप चाइना से मत लो, ये मत बोलो, आप चाइना को ये बोलो कि हमारे पास है वो प्रोडक्ट तो हम आपसे नहीं ले सकते। ये एक स्ट्रेट फॉरवर्ड में हो गया है कि नहीं। कल को अगर आप अमेरिका से ले रहे हो तो आप बोल दोगे नहीं ये चीज़ नहीं होता, तो आप क्या करो, आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मामले में एक्सपर्ट बन जाओ बस। चाइना तो मैं बोल रहा हूँ आपके सामने घुटने टेक देगा, इस तरीके से होना चाहिए। तो गवर्नमेंट ने वही काम किया है। गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो लोकल मैन्युफैक्चरर है, जो लोकल मैन्युफैक्चरर हैं उनको क्या किया कि थोड़ा बूस्ट करने का काम किया है। जो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस वाले होते हैं, स्मॉल जो छोटे छोटे कारोबार वगैरह करते हैं, उनको लोन ज़्यादा दिया जाए, लोन ज़्यादा दिया जाए और वो भी वहाँ से हेल्प चाहिए होगा उनको। और ये अच्छी खबर यहाँ पर है कि टुडेज कैबिनेट यहाँ देख सकते हैं decision is to make India global hub. पहले चाइना ग्लोबल हब था, ठीक है, चाइना में कुछ भी जाओ तो वो आपको बना के दे देगा, लेकिन चाइना को छोड़ अब हम इंडिया में खुद ही बनाएंगे। देखो ये होता है एक, देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक होता है स्मार्ट वर्क, एक होता है हार्ड वर्क। हार्ड वर्क कितना भी कर लो आपको थोड़ा कम इफर्ट ये लगेगा, थोड़ा कम प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन स्मार्ट वर्क में आप जितना ज़्यादा स्मार्टली काम करोगे उतना ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो अगर इंडिया ही हब बनता है तो बहुत अच्छी बात है भाई, यहाँ पर मैन्युफैक्चर करेगा टेलीकॉम इक्विपमेंट से लेके जितने भी नेटवर्क वाली चीज़ें हैं, नेक्स्ट जनरेशन जैसे कि <coughs> फोर जी फाइव जी, ये सारे रेडियोस वगैरह देख सकते हैं, नेटवर्क वगैरह हो गया, वायरलेस इक्विपमेंट हो गया, ये जितने भी है ना फोर जी फाइव जी, तो रूटर वाले बिजनेस भी तो क्या है भाई, वो भी तो इंडिया में बनाया जाएगा ना, वो भी तो मान लीजिए कि आप चाइना से नहीं आने वाला, कोई भी चीज़ आपका चाइना से नहीं आएगा, आप आएगा तो मेड इन इंडिया आएगा तो बहुत अच्छी बात है भाई। तो रूटर लोग खरीदेंगे वाईफाई चलाने के लिए, क्योंकि भाई आपको मोबाइल में जो इंटरनेट यूज़ करते हो कितना होगा, ज़्यादा ज़्यादा टू, टू हो सकता है टू जी बी आपके पास हो, लेकिन टू जी बी भी मुझे लगता है कि लैपटॉप में ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाएगा, क्योंकि मोबाइल ही मुझे लगता है कि सही देर से टू जी बी खत्म हो जाता है मोबाइल में। तो ये जो है ना फोर जी फाइव जी वाला ये जो नेटवर्क वाला सिस्टम है ना, इसकी वजह से मुझे लगता है d-link India में काफ़ी ज़्यादा ये देखने को मिलेगा, पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा, वो भी लंबे समय में, आने वाले लंबे समय में। और ये जो भी गवर्नमेंट कर रही है एम एस एम ई को लेकर, इससे मैं आपको बता दूँ फिफ्टी थाउजेंड करोड़ जो है पैसा बचेगा। सोचो पैसा बचेगा, ये जो प्रॉफिट के रूप में दिया जाता था ना दूसरे को, वो नहीं दिया जाएगा, हमारे देश में ही रहेगा, ये पैसा बचेगा भी और एक तरीके से इंडिया हब भी बन जाएगा। और ये एक दो दिन की बात नहीं बताया जा रहा भाई, ये आपको लंबे समय तक टाइम लग जाएगा, पाँच या दो चार साल तो लग ही जाएगा आपको इस चीज़ में। और इसी वजह से लोगों ने कुछ अच्छा खासा माल उठाया है आज के डेट में, लगभग थर्टी फोर या थर्टी फाइव परसेंट के आसपास। फिर भी thirty four thirty five percent कुछ ज़्यादा अच्छा होता है। और जिस तरीके से कैबिनेट की तरफ से खबर आया है तो d-link जो है वो भी क्या करता है, नेटवर्किंग प्रोडक्ट वगैरह बनाता है, और इसी के ऊपर खबर भी आई है। तो ये स्टॉक मुझे लग रहा है कि जो उसमें होश नहीं खोएगा। और इसका Market कैप अगर देखना चाहते हो तो काफ़ी छोटा है, क्योंकि कंपनी छोटी है इस वजह से। लेकिन यहाँ पर फिर भी अगर देखो इतने छोटे से स्टॉक में return on equity, return on capital employed, ये दोनों देख सकते हैं, return on capital employed, equity दोनों सही है, फेस वैल्यू दो के आसपास है, कंपनी छोटी है। धीरे धीरे जैसे कंपनी बड़ी होगी भाई आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। और कंपनी अभी भी किसी भी हाल में कंपनी जो है अपने आप को डेट फ्री करना चाहती है, ये हमारे लिए एक अच्छी बात है। यहाँ पर और भी बहुत सारे कंपनियाँ आप देख सकते हो, सही है, देखना चाहते हो एच ई एल ये आपको बताया जा रहा, और उसके बाद देख सकते हो और भी हैं, और, और तीन चार नेटवर्क वाले कंपनी थे यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा, वो अलग होगा। और ये जो नेटवर्किंग प्रोडक्ट बनाता है ये बहुत खतरनाक है भाई। पहले अगर मैं आपको बता दूँ ये शेयर कुछ कितने रुपीज़ में हुआ करता था, देख लीजिए, ये लंबे कंसोलिडेशन के पास जो जंप मारा था ना, लोग देखते रह गए थे। सोचो लोग देख ही रहे थे कि काश मैंने खरीदा होता, काश मैंने खरीदा होता। फिर ये स्टॉक में गिरावट देखने को मिला, फिर ये लंबे कंसोलिडेशन पीरियड में चला, देख लीजिए लंबे कंसोलिडेशन पीरियड में। और जिस तरीके से गवर्नमेंट की तरफ से खबर आ रही है आने वाले पाँच साल में ये कहाँ को चले जाए स्टॉक, मतलब मैं भी नहीं बता सकता, समझ रहा हूँ। तो ऐसे होते हैं लंबा कंसोलिडेशन। मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो स्टॉक मार्केट में आप देखो पूरी दुनिया में जब तक कोई इंसान अपने देख ले तो कभी भी अगर वो कुछ दे रहा है तो इतना याद रखो कि उसका भी उसमें कुछ ना कुछ होगा तो ही आपको दे रहा है। अगर कोई चीज़ आपको 50% डिस्काउंट में दे रहा है तो भी याद रखो वो 50% डिस्काउंट आपको क्यों दे रहा है, क्योंकि उसको उसमें प्रॉफिट हो रहा होगा। तो उसी तरीके से मैं आपको बताना चाहता हूँ, d-link India में अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है इतना अच्छा खासा, तो स्टॉक मार्केट को भी उसी तरीके से आपको कुछ चाहिए होगा। क्या चाहिए होगा? मार्केट को आप पैसा नहीं दे सकते घूस के तौर पे, करप्शन के तौर पे आप मार्केट को नहीं दे सकते कि भाई हाँ मैं दे रहा हूँ दस पाँच मुझसे ज़्यादा ले लो लेकिन मेरा काम पहले कर दो, मेरा ऑर्डर लगा दो ना, ऐसा नहीं होता। मार्केट पैसा उन्हीं को देता है जो डिजर्व करते हैं, जो डिजर्व करते हैं, वो भी भगवान की तरफ से जो डिजर्व करते हैं उनको देता है। क्योंकि आपके पास जितना ज़्यादा पेशेंस है उतना बड़ा पैसा कमाओगे, जितना जल्दी आप पैसा बनाना चाहोगे उतना ज़्यादा नुकसान होने का चांसेस बढ़ जाएगा। बाकी ब्लाइंडली किसी को बिलीव नहीं करना, अपने ऊपर भी थोड़ा रिसर्च कर लेना है क्या सही और क्या गलत है। दुनिया कहीं भी कभी भी आपको धोखा दे सकती है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एलिस ब्लू में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउसेस है। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं कहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना सही है। आप स्टॉक जीरोधा एंजल एलिस ब्लू कम पैसे में मार्जिन यूज करके आप कहाँ ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हैं। आप स्टॉक में नॉर्मल ऑर्डर सही है, इंटरडे कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग बैड है। जीरोधा एंजल की हाल चाल अगर देख लेते हैं तो नॉर्मल इंटरडे सही है, बाकी कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग एक लो, दूसरे का एवरेज है। तीसरा देखोगे एलिस ब्लू सभी बेस्ट है, एक गुड है तो दूसरा वेरी गुड देखने को मिला। मतलब एलिस ब्लू में सारे फीचर्स एंड फैसिलिटीज अच्छे हैं, कम पैसे में मार्जिन करके आप ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हो। कंपनी को कई जगह अवार्ड भी मिल रखा है, बिल्कुल फ्री में आपका डीमेट अकाउंट होता है, वो भी पूरे लाइफ टाइम के लिए, एक रुपये भी आपसे चार्जेस नहीं लिया जाता। तो अच्छी बात है भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जैसे डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं इस नंबर पर बोलिए, आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड करेंगे। कोई भी प्रॉब्लम है, समस्या, कोई भी तकलीफ तो इस नंबर पर बोलिए, ये आपको हेल्प करेंगे, क्योंकि ये एलिस ब्लू का ब्रोकर का नंबर है। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर डीमेट अकाउंट ओपन कर ही सकते हैं।